आइए दोस्तों Python में दो स्ट्रिंग्स को ज्वाइन फ़ंक्शन यूज़ करके कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, ये देखेंगे। तो ये काफ़ी इजी है। आप एक एम्प्टी स्ट्रिंग ले लीजिए और उसको डॉट यूज़ करके ज्वाइन फ़ंक्शन को कॉल कर लीजिए और उस फ़ंक्शन को एक लिस्ट पास कर दीजिए, जिस लिस्ट के आर्ग्यूमेंट्स आपके स्ट्रिंग्स हो। तो अगर इसको मैं एग्जीक्यूट करता हूँ तो हमें ये ज्वाइन स्ट्रिंग मिलेगी। अगर आपको इसमें कॉमा इंट्रोड्यूस करना हो या आ, कोई स्पेस इंट्रोड्यूस करना हो तो उसको भी काफ़ी तरीके हैं। तो उसको मैं ऐसे कॉमा और यहाँ पे एक स्पेस इंट्रोड्यूस कर सकता हूँ। इसको सेव कर लेंगे और एग्जीक्यूट कर लेंगे तो यहाँ पे हमको एक एम्प्टी स्पेस मिल गया। और एक तरीका है इसको एम्प्टी स्पेस इसमें इंट्रोड्यूस करने का। यहीं पे आप स्पेस दे दीजिए एम्प्टी स्ट्रिंग की जगह पे और यहाँ का स्पेस डिलीट कर दीजिए और इसको अगर आप एग्जीक्यूट करेंगे तो आपको फिर से यहाँ पे एक एम्प्टी स्पेस मिल जाएगा दो शब्दों के बीच में। और फाइनली यहाँ पे अगर मैं ये बोलता हूँ कि कॉमा ए डबल एल और स्पेस तो देखिए इसका आउटपुट क्या आएगा।